हरि ओम, नमस्कार, welcome back to my YouTube channel. आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel Mahesh Suta में। narak Chaturdashi को छोटी दिवाली के नाम से जाना जाता है। कुछ लोग इसे काली चौदस या रूप चौदस के नाम से भी जानते होंगे। narak Chaturdashi के दिन यमराज की पूजा अर्चना की जाती है। इस दिन श्री कृष्ण भगवान ने नरकासुर नाम के राक्षस का वध भी किया था। इस दिन पूजा और उपाय करने से मनुष्य नरक से मिलने वाली यातनाओं से, कष्टों से बच जाते हैं। नरक का अर्थ होता है गंदगी, जिसका अंत करना आवश्यक होता है। और शास्त्रों की माने तो लक्ष्मी जी का वास वहीं होता है जहाँ गंदगी नहीं होती, स्वच्छता होती है, पवित्रता होती है। इसलिए इस दिन लोग अपने घरों की सफाई करते हैं ताकि उनके घरों में लक्ष्मी जी का वास हो, लक्ष्मी जी की कृपा हो। narak Chaturdashi के दिन क्या उपाय करने चाहिए जिनसे हमें लाभ प्राप्त हो तथा इस दिन क्या नहीं करना चाहिए, वो सब आज इस वीडियो में मैं बताऊंगी। परंतु यदि आप मेरे YouTube channel पर नए हैं और मेरे चैनल की वीडियोस को पसंद करते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में ही जो बेल आइकन है उसे ज़रूर हिट कर दें ताकि मेरी न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिल जाए। अब हम जानेंगे कि narak Chaturdashi के दिन क्या नहीं करना चाहिए। तो ध्यान रखें कि narak Chaturdashi के दिन अपने घर में दक्षिण दिशा को गंदा ना रखें। आप दक्षिण दिशा को स्वच्छ रखें, क्योंकि दक्षिण दिशा के स्वच्छ ना होने पर यमराज का आशीर्वाद प्राप्त नहीं होता है और साथ में ही जो पितृ हैं वो भी नाराज हो जाते हैं। दूसरी बात का ये ध्यान रखें कि आप इस दिन तेल का दान ना करें। जी हाँ, आपको इस दिन तेल का दान नहीं करना, क्योंकि ऐसा करने से माँ लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं और घर में वास नहीं करती। narak Chaturdashi पर मांसाहार ना खाएं और ना ही मदिरा पान करें। narak Chaturdashi पर यह भी ध्यान रखें कि झाड़ू को आप पैर ना मारें और ना ही इस दिन झाड़ू खड़ा करके रखें, क्योंकि यदि आप इस दिन झाड़ू खड़ा रखेंगे या उस पर पैर लगाएंगे तो माँ लक्ष्मी ऐसा करने पर रुष्ट हो जाती हैं। तो ये कुछ बातें थी जिनका आपको narak Chaturdashi के दिन ध्यान रखना चाहिए। अब बात करते हैं narak Chaturdashi के दिन क्या उपाय किए जाएं जिनसे लाभ प्राप्त हो, जिनसे भगवान की कृपा प्राप्त हो। तो पहली बात ये कि narak Chaturdashi को रूप चौदस भी कहते हैं। तो इस दिन सूर्य उदय से पहले उठकर तिल के तेल को शरीर पर यदि लगाया जाए और बाद में स्नान किया जाए तो आपको सौंदर्य की प्राप्ति होती है। जी हाँ, इससे सौंदर्य और बढ़ता है।
इस दिन सायकाल में चार बत्ती वाला मिट्टी का दीपक दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके अपने घर के मुख्य द्वार पर रखें और इस मंत्र का उच्चारण करते हुए दीपक जलाएं। दत्तो दीपः चतुर्दश्यो नरक प्रीतये मया चतुर्वर्ती समायुक्तः सर्व पापान विमुक्तये। इस मंत्र को बोलकर दीपक जलाएं। यदि ये उपाय करते हैं तो मनुष्य को नरक की यातनाओं का तथा अकाल मृत्यु का भय नहीं रहता। नरक चतुर्दशी के दिन स्नान के जल में यदि थोड़ा तेल मिलाकर स्नान करेंगे तो शनि दोष दूर हो जाता है। जिनकी भी कुंडली में शनि दोष है वे इस दिन स्नान के जल में थोड़ा तेल मिलाकर स्नान करें। इस दिन हनुमान जी को लाल सिंदूर में चमेली का तेल मिलाकर चोला चढ़ाने से सभी कष्टों से मुक्ति मिल जाती है। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।